शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं।
अट्ठावनवां श्लोक यहां से आरंभ होता है। आदि अथवा पारम रहित संसार। इसी जन्म में मुझ जैसे पशु द्वारा पाप हुए हैं या मैंने करवाए हैं, मोह में पड़कर या लोभ में पड़कर या स्वयं को ही नष्ट करने के कारण जो अनुमोदन किया है, उन सभी के लिए मैं प्रायश्चित करता हूं। कहने का अर्थ है कि अनादि काल से हम जन्मों से जो कि दुर्गति में हम बैठे हुए हैं, जिस तरह से कोई नर्क में है, प्रेत में आदि आदि या जानवर के रूप में है, ये सब क्लेश के काबू में आकर ये सब कार्य कर रहे होते हैं। जैसे मुकाबलाबाजी करना, किसी के प्रति खुन्नस होना, ये सब जो क्लेश की सोच है यानी पाप की सोच है, ये सब ख्याल आने का कारण हमारे संस्कार होते हैं, आदत होती है। इसीलिए मोह में आकर, अज्ञानता में आकर जिस तरह से पाप करते हैं, जिस तरह से पाप में आकर किसी की हत्या करना या चोरी करना या किसी और की औरत या मर्द के साथ गलत संबंध रखना या फिर बलात्कार करना या खुद के द्वारा पाप करना या किसी और के लिए पाप होते हैं, उन पापों की कद्र करना यानी कि पापों को बढ़ावा देना। इस तरह से मेरे द्वारा जो पाप हुए हैं, इसके बाद जो व्यक्तिगत तौर पर बता रहे हैं और मेरे द्वारा बुद्ध धर्म के प्रति, माँ बाप, गुरुजनों के प्रति जो भी क्लेश में आकर पाप हुए, मेरे पापी, मैं अपने आप को पापी घोषित करते हुए अपने पाप की द्वेषणा बौद्ध के समक्ष करते हुए और फिर जो भी हम पाप करते हैं तो सारे के सारे पाप अज्ञानता में आकर, क्लेश के अंकुश में आकर करते हैं। इसके लिए तैंतीसवें पेज के श्लोक में बताया गया कि किस तरह मेरी भावना ये होती है कि मुझे बचाओ, कहीं पाप का प्रायश्चित किए बिना मेरी मृत्यु हो जाए। स्वास्थ्य की परवाह किए बिना लोग लोगों को परेशानी पहुंचाते हैं। जहां तक हम पाप की बात करते हैं तो वो किन वजहों से किए जाते हैं, तो ये सब हम संस्कार के कारण ही करते हैं। हमारे अंदर जो संस्कार हैं उनके कारण हम पाप करते हैं, जिसके कारण दुर्गति जैसे नर्क, प्रेत या जानवर आदि में पैदा होना या फिर मनुष्य देह में पैदा होना, इसके बाद सावधान ना रहे तो उससे भी खतरा है। ऐसे माहौल में शून्यता या बौद्ध चित्त की भावना करनी चाहिए। इनकी भावना करने से हम प्रायश्चित करने में सहायता मिलती है। बचगिन, इनकी भावना करने से हमें प्रायश्चित करने की सहायता मिलती है।
इस श्लोक में कहा गया कि इस जन्म का कोई ठिकाना नहीं है। जैसे कहा गया कि प्रिय और अप्रियों के लिए मैंने कितने पाप किए, इसलिए कभी ये ना सोचें कि सब कुछ छोड़कर जाना होगा। इसके बाद 35वें श्लोक में कहा गया कि इस दुनिया में ना तो मैं रहूंगा, ना तो कोई और बना रहेगा। जैसे कि कहा गया कि जैसे बीमारी की बात होती है, बीमार कब हो इसका अंदाजा नहीं लगा सकते, यानी आने वाले जीवन का हम अंदाजा नहीं लगा सकते, यानी नश्वरी का हम ठिकाना या अनुमान नहीं लगा सकते। इसलिए हमारे पास संसार में जो कुछ भी है, धन दौलत या मित्र हों, रिश्तेदार हों, इन्हें छोड़कर जाने की जो बात होती है, इस वक्त हमारे पास एक मौका है कि हमारे आसपास पुण्य के संस्कार होते हैं और उनका हम लाभ उठा सकते हैं। माध्यमिक दृष्टि से बताया जाए तो पुण्य के संस्कार से भी, धर्म कर्म के संस्कार से भी हम लाभ उठा सकते हैं। नहीं तो जैसे ही कर्म भोगते हैं तो नश्वरी होने से कर्म खत्म हो जाते हैं और जो भी बीता हुआ, हमारे अतीत में बीता हुआ मित्र या शत्रु जो भी है, वो सिर्फ आज के समय में याददाश्त तक सीमित था, वो साक्षात हमारे सामने नहीं है। लेकिन मित्र और शत्रु के प्रति जो हमने पाप किए हैं, वो सारे के सारे पाप हमारे जिस्म में हैं। इसलिए आलसी या सुस्तीपन में ना रहते हुए उस ओर जाकर पाप का प्रायश्चित करें, जो कि सब अतीत की बात हो जाती है। इसके बाद जो श्लोक नंबर 38 में है, यहां से शुरू करते हुए मैंने ये नहीं देखा या सोचा कि क्षण भर का मेहमान हो, इसलिए मैंने अनेक पाप किए। इसलिए यहां बौद्धिस्ट को ध्यान में रखते हुए मैं मानता हूं कि मैंने अनेक पाप किए हैं। यहां तक उसके बाद राग, द्वेष, निरंतर आयु का भय होता है। आयु खर्च होती जाती है, आयु बढ़ती नहीं है, तो फिर मृत्यु तो निश्चित है। तमाम लोगों के बीच रहते हुए भी मुझे मृत्यु प्राप्त करेगी, मुझे मृत्यु मिलकर रहेगी। यहां से भी मैं मोह की व्याख्या कर रहा हूं। ये जो भी कुछ हम कर रहे हैं, ये मोह में आकर कर रहे हैं। जहां चक्र अज्ञानता की मोह की बात होती है तो मोह कई तरह के रखे जा सकते हैं, जैसे कि कर्म या फल से संबंधित। और तो और यहां विशेषकर जो हमारे मन में हर चीज को एक सच समझ लेना, हकीकत में ऐसा है जो खुशी देता है। तो इस तरह के जो मोह होते हैं, उस तरह के विषय पर हमारा ध्यान जाना चाहिए। जहां तक क्लेश की बात होती है तो एक बाहरी क्लेश होते हैं और एक मोटे-मोटे तौर पर क्लेश होते हैं।
जैसे कि इंसान और धर्म दो चीजें होती हैं, तो इंसान व्यक्ति से संबंधित और धर्म से संबंधित बात हो सकती है। इसलिए हमारा ध्यान जिस रूप को सच मान लेते हैं उस ओर जाना चाहिए। कलेश रूपी जो सच है उसको खत्म करने के लिए जो कि मोह तक जाना बहुत जरूरी है। जैसे कि बताया गया, मिसाल दी गई, जैसे कि शरीर या जिस्म के हर एक अंग पर छाया हुआ है, जैसे कि आंख पर नहीं छाया होता, नाक आंख पर नहीं छाई होती, लेकिन शरीर जिस्म के हर एक अंग पर छाया होता है। जैसे कि क्लेश जो है वो हर एक मोह पर छाया हुआ है। बाकी जो क्लेश होते हैं जैसे कि राग है, द्वेष है, लालच है, क्रोध है, सभी उन पर नहीं छाए होते। फिलहाल के क्रोध को खत्म करने के लिए सहनशीलता लाभदायक होती है। जैसे कि लालच और राग को एक गंदगी के रूप में देखना लाभ होता है। फिलहाल मूल रूप से उसे जड़ से उखाड़ फेंकने की जरूरत होती है। इसलिए एक मोह को खत्म किया जाए तो फिर इसके लिए निरात्म यानी आत्मशून्य की ओर ध्यान लगाना चाहिए। यही मात्र मोह को खत्म करने का एक उपाय है। तो ऐसे मोह को खत्म करने के लिए कर्म या फल के द्वारा ही उत्पाद है, ये जानना जरूरी है। तो यहां प्रति उत्पाद के कर्म और फल से उत्पाद है। वो कर्म और फल जो कि सामूहिक होते हैं, जो उस पर नहीं जाना चाहेगा। यहां सारा कुछ प्रतिस्पाद का अर्थ होता है, केवल नाम और इशारा मात्र से है। कर्म और फल पर ध्यान ना देते हुए सारा कुछ नाम मात्र और संकेत मात्र ही है। जैसे हमें दिखाई देता है वैसे वास्तव में नहीं है। तो कोई भी वस्तु साक्षात है ऐसा नहीं माना जाता है। यहां इसके बाद अब उनतालीस नंबर के श्लोक जो है, जैसा कि इसमें कहा गया कि दिन रात आयु का भय होता है, आयु खर्च ही होती है, ये कभी बढ़ती नहीं है। इस तरह से बंदूक वालों के बीच भी मैं अकेला ही मरूंगा। तो जिस तरह से इसमें कहा गया कि ग्रंथ के माध्यम से अगर कहा जाए तो धर्म और कर्म जो करना है वो बिना अभ्यास किए एकदम से हो पाना अपने आप में होना मुश्किल है। संस्कार के कारण स्वयं अपने आप को जगाना बहुत जरूरी है। उदाहरण के तौर पर अगर 20 वर्ष जीवित रहने के साल बचे हों तो उन सालों में से आज सुबह से देखा जाए तो अब तक आधी जून खत्म हो चुकी है। इसलिए हम जैसे प्रयास करने को तो अपनी सेहत पर ध्यान देते हैं, जैसे स्वास्थ्य लाभ किए जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी दिन प्रतिदिन मृत्यु की ओर ही जा रहे हैं। इसलिए उम्र घटती ही चली जाती है, बढ़ती नहीं है। इसीलिए गुरु ने कहा कि इस संसार में जो कुछ है हमें नजर आता है वो वास्तव में वैसा नहीं है। इसलिए किसी ना किसी दिन यमदूत हमारे समक्ष आएगा। वो कब आएगा इसका कुछ ठिकाना नहीं है। इसलिए एक तो मृत्यु तय है, दूसरा ये कि कब होगी निश्चित नहीं है। इसलिए जैसा कि कहा गया कि यमदूत को टालने के लिए सिर्फ पुण्य ही किया जा सकता है, और ऐसे पुण्य का संचय मैंने नहीं किया।
यहां से जीवन में दुखों के डर के कारण, ना जानने के कारण है। मैंने पापों को संचय किया, इसलिए किसी को छीनने वाले व्यक्ति को प्यास लगती है, उसे संसार में कुछ नहीं दिखाई देता। इसलिए आदि जगत के स्वामी महाबलशाली सभी की कष्ट हरने वाले बुद्ध के शरण में जाते हैं। यहां से व्याख्या करते हुए जैसे कि श्लोक में कहा गया, उसी तरह से जैसे कि चतुर्शरण ग्रंथ में कहा गया है कि भगवान बुद्ध को भी जैसे कि राक्षस होते हैं, कलेश रूपी राक्षसों से विजय पाते हुए बुद्ध को माना जाता है। इसी तरह भगवान बुद्ध चार कायों से संपन्न है। भगवान बुद्ध को हम कोई प्राचीन काल से, सनातन से या भगवान के तौर पर नहीं देखते हैं। बुद्ध को हम हमारे जैसे ही एक व्यक्ति के रूप में, इंसान के रूप में देखा जाता है। इस तरह से बुद्ध की प्राप्ति करते हैं। इसीलिए कह सकते हैं कि मनुष्य के प्राणियों के शुरुआत नहीं रखे जाते, इसी तरह बुद्ध की शुरुआत रखना मुश्किल हो जाता है। जैसे कि मंगलाचरण के तौर पर बताया गया था कि भगवान बुद्ध को प्रमाणिक तौर पर दर्शन करते हुए ऐसे ही नागार्जुन द्वारा भी अपने भगवान बुद्ध के प्रति वंदना करते हुए अंत में उन्होंने ये कहा कि बुद्ध के द्वारा करुणा यानी प्रेम के द्वारा ही बुद्ध प्राप्त कर सकते हैं। भगवान बुद्ध की कृपा रही कि नागार्जुन पिता पुत्र आदि से लेते हुए बुद्ध के प्रति वंदना करते हुए वास्तव में बुद्ध का ध्यान करते हुए मोक्ष की प्राप्ति कर पाए। बुद्ध के अंदर जो प्राणियों के प्रति प्रेम है उसे ध्यान करने से मोक्ष मिलता है। इन महाचार्यों या पंडितों के नागार्जुन आदि के आज चित्र के रूप में हम उन्हें देखते हैं, लेकिन क्या वास्तव में वो इसी शक्ल के थे? ऐसा मानना मुश्किल है। लेकिन इनकी जो पुस्तकें हैं उससे उनकी रचनाएं और सोच विचार पर कोई शक शंका नहीं। उनके लेखों और रचनाओं से हम समझ सकते हैं कि सारे महापुरुष और पंडित जो थे वो कितने करुणा से भरपूर आचार्य रहे हैं। तो इसीलिए उनके द्वारा लिखे हुए आचार्य शांतिदेव द्वारा पढ़कर हम समझ सकते हैं कि कितने प्रेम वाले हैं करुणा के। तो ये स्वयं जो आचार्य थे वो स्वयं करुणा का अभ्यास करते हुए अपनी सोच भावना को लेख के रूप में हमें देकर गए हैं। तो सही मायने में जैसे माँ में बच्चों के प्रति एक समान प्रेम और करुणा होता है, उसी तरह भगवान बुद्ध के जो वचन है उसी तरह हमारे सामने रखे। जैसे पुत्र तंत्र आदि में जैसे कि सात किस्म के वज्र के नाम से बताए गए, वो बताए गए बुद्ध धर्म संघ हेतु हमारे दाता हैं। ऐसे ही हमारे धातु आदि स्वभाव आदि से होते हुए कि शुद्ध होने के लिए हमारे पास मौका प्राप्त है।
ग्रंथों में कहा गया, जैसे चित्त अपने स्वभाव से स्पष्ट है, स्वभाव से कोई पाप, द्वेष, कपट नहीं है, जो कुछ भी है वो बाहरी तौर पर है। पाप कभी भी चित्त के भीतर नहीं होते, वो चित्त के बाहर होते हैं। इसलिए चित्त जो है, मन जो है, वो अपने स्वभाव से जैसा हम सोचते हैं वैसा वास्तव में नहीं है, बल्कि शून्य है। उस शून्य में लीन हो जाए, ऐसा हम अभ्यास करके शून्यता को जान और समझ सकते हैं। तो इसीलिए यहां बिना बौद्ध चित्त के केवल शून्यता से बौद्ध की प्राप्ति नहीं हो सकती। बिना क्लेश और राग, द्वेष और मोह खत्म कर सकते, लेकिन उसके मोह संस्कार को जड़ से नहीं हटा सकते। संस्कार को हटाने के लिए शून्यता के साथ बौद्ध चित्त का होना बहुत जरूरी है। बौद्ध चित्त की प्राप्ति करने का संकल्प लेते हुए अभ्यास करना चाहिए। अहंकार में कहा गया कि धातु आदि सोच विचार या लोगों की जो सोच है उस आधार पर, जैसे ही आचार्य जी ने भी कहा कि भगवान बुद्ध के प्रति वंदना करते हुए बड़े आश्चर्य के साथ उन्होंने कहा कि भगवान बुद्ध या गौतम बुद्ध की तरह कोई और हो सकते हैं जिन्होंने हमें ऐसे मार्ग दिखाए हैं। इसलिए इसके बाद जो 48 नंबर का श्लोक है उसमें भी कहा गया कि मैं उनके द्वारा प्राप्त किए गए धर्म की शरण में होता हूं, जो कि देह का नाश करता है, उस बुद्ध की शरण में जाता हूं। इस श्लोक के माध्यम से भगवान के बुद्ध के प्रति जो आचार्यों ने वंदना की वो वास्तविकता के आधार पर की गई। इसलिए कहा गया है कि बुद्धिस्टों की शरण में जाता हूं, इसलिए मैं उनके द्वारा प्राप्त किए शरण में संसार में भय के नाश करने वाले बुद्ध की शरण में जाता हूं। ये पहला विषय है, क्योंकि इसमें केवल अपने मोक्ष की प्राप्ति के लिए धर्म अभ्यास करना, उसके बाद बौद्धिस्टों की शरण में जाता हूं, यानी दूसरों के हित में बौद्ध प्राप्त करने की बात होती है। इसके बाद इस श्लोक में भय से बड़ा अपने आप को समझने की बात कही गई है। मंगलाचरण के तौर पर कहा गया कि संसार के जो क्लेश रूपी जो संस्कार से जो छुटकारा पाना है, तो इसके लिए भगवान बुद्ध के प्रति नमन करते हुए उनकी शरण में जाता हूं। जैसे आचार्य ने कहा कि भगवान बुद्ध ने वास्तविकता यानी यथार्थ का ज्ञान प्राप्त कर उस आधार पर गए, ऐसे मार्ग दिखाने वाले बुद्ध की वंदना करते हुए, क्योंकि यथार्थ प्रति समर्पात की वंदना करते हुए बुद्ध के जो मार्ग हैं उनके दर्शन करते हुए हमारे मन में जो एक अपनी दृष्टि से सच मान लेने का जो संस्कार बैठा हुआ है, जैसे कि आचार्य ने कहा कि संस्कार को उसकी जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए बुद्ध ने हमें मार्ग दिखाया है, क्योंकि आज तक हम क्लेश और पाप के सोच को बुला रहे हैं।
वो हमारे तरफ नहीं आते, हम उन्हें बुलाते हैं। जो गलत सोच विचार होते हैं उन्हें हम बुलाकर अपना रहे हैं। हमें प्रतीत्य संपदपाद के जो मार्ग दिखाए गए, ऐसे बुद्ध की वंदना क्यों ना की जाए, जैसे उन्होंने शून्यता का दर्शन प्राप्त कर, जैसे कि मन में संस्कार के तौर पर बैठा हुआ है, उसको सही समझना, एकदम सच मान लेना, एकदम सच मान लेना, वो खत्म हो जाएगा। उस दिन दर्शन के प्रति शोध करना संपन्न हो जाता है। इसलिए भगवान बुद्ध के प्रति श्रद्धा आस्था जो है वो ज्ञान रूपी श्रद्धा आस्था है। इसलिए उसी तरह से बुद्ध पालिता ने भी बुद्ध की वंदना की है। आचार्य ने ऐसा कहा कि भगवान बुद्ध द्वारा जो भी मार्ग दिखाए गए हैं ऐसा मोक्ष की प्राप्ति के लिए है। इसलिए जैसे कि श्लोक में भी भगवान बुद्ध की वंदना तीन कल्पों तक पुण्य और ज्ञान के माध्यम से प्राप्त की गई। इसके बाद यहां से एक के बाद एक पाठ करते जाइएगा तो भय से भरा हुआ मैं समाप्त हो जाएगा। करुणा से विलंब को खत्म करने वाले बुद्ध मुझ पापी की रक्षा करें। इसमें ईश्वर के प्रति जो वंदना की गई है, भगवान बुद्ध ने स्वयं जो कि सूत्रों में एक तरह की अनमोल कद्र की है, तारीफ की है, क्योंकि स्वयं भगवान बुद्ध द्वारा भी अनुमोदन किए गए हैं। स्वभाव से ही प्रेम होने के कारण मैं एक के बाद एक उन्हें पाने की इच्छा रखता हूं।
शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं।